Hello everyone, welcome back to your own channel. आज हम करने जा रहे हैं आपकी वर्कशीट नंबर 73 विषय विज्ञान कक्षा 10 हमारी डेट 21 जनवरी के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट में जो हमारा पाठ हम पढ़ रहे थे आनुवांशिकता और एवं जैव विकास, उसके अंदर आज का हमारा उपविषय होगा स्वतंत्र वर्गीकरण, ठीक है, अव्यूहन का नियम। देखो मेंडल ने द्विसंकर क्रॉस, द्विसंकर क्रॉस में क्या था, जब दो अलग अलग विशेषकों के लक्षण के जोड़े का एक क्रॉस होता है, ठीक है, तो इसके आधार पर उन्होंने कुछ प्राप्त, कुछ जो उनको मिला था, जो रिजल्ट उनको मिला था, उनके माध्यम से उन्होंने क्या किया था, जो स्वतंत्र वर्गीकरण का कानून है ना, वो उन्होंने फाइंड आउट किया था, उसको निकाला था। उदाहरण के लिए जैसे बीज का रंग और बीज का आकार है, तो ये नियम कहता क्या है, इस नियम के अनुसार जो प्रत्येक विशेषक है या फिर लक्षण आप बोल सकते हो, उसकी प्रतिकृतियाँ एक दूसरे से स्वतंत्र रूप से एक द्विसंकर क्रॉस में युग्मक निर्माण के दौरान वंशानुगत होते हैं, अर्थात स्वतंत्र रूप से स्थानांतरित होते हैं, अपने इंडिविजुअली दोनों अलग-अलग आगे ट्रांसफर होते हैं, स्थानांतरित होते हैं, ठीक है। देखो आप एक क्वेश्चन है छोटे से एक दो, क्या होता है जब मटर के पौधे में दो अलग-अलग विशेषकों की प्रतिकृतियों की स्वतंत्र वंशानुगत का अध्ययन किया जाए। दो अलग-अलग विशेषक की बात हो रही है एक मटर में, मान लीजिए गोल बीज वाले लंबे पौधे और झुर्रीदार बीज वाले छोटे पौधे की संतति कैसी दिखती है, तो ये सभी लंबे होते हैं, है, और उनके बीज क्या होते हैं, गोल होते हैं, यही होगा। तो लंबाई और गोलाई इस प्रकार क्या है, दोनों प्रभावी लक्षण है दोनों। लेकिन क्या होता है अगर पहली संतति, पहली जनरेशन में सब प्रकार स्वपरागण करके दूसरी संतति उत्पन्न की जाए, तो इस तरह यदि दो विशेषकों जैसे बीज के आकार गोल या झुर्रीदार झुर्रीदार हो सकता है, बीज के रंग पीला या हरा, इस पर विचार किया जाता है तो एफ वन एफ वन जो पहली पीढ़ी है उसके अंदर पौधे में क्या होता है, अर्धसूत्री विभाजन के दौरान अंड और पराग उत्पादन के समय जीन के दो जोड़ी के स्वतंत्र विसंयोजन को समझाने के लिए एक पनेट वर्ग का प्रभावी ढंग से उपयोग किया जा सकता है। ये पनेट वर्ग ये किस तरीके से वर्क करता है वो मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। तो जब गोले हरे बीजों वाले एक शुद्ध रेखा समयुग्मजी पौधे को दूसरे शुद्ध रेखा वाले झुर्रीदार पीले बीजों के साथ संकरित किया जाता है और अलील जो है हमारे ये है आर कैपिटल और स्मॉल और वाई, ठीक है, इनका अलगाव माना जाता है। मान लीजिए आपके पास यहाँ पे हमने ले लिया है, जैसे एक तो लिया है आपने उसके रंग के लिए, एक आपने लिया उसके आकार के लिए, ठीक है ना, ले लिए, ठीक है, एक का रंग ऐसा है, एक का रंग ऐसा है, एक का आकार ऐसा है, एक का आकार ऐसा है, तो इस तरीके से ये चार हो गई। इन चारों में अब जो 50% युग्मकों में आर जीन है, तो देखो 50% ये होगा, 50% ये होगा, उसके बाद ये हो गया, ठीक है, 50% ये होगा और 50% छोटा आर होगा। तो अब प्रत्येक युग्मक के अलावा जिसमें तो आर और या आर इसमें दोनों है, उसमें युग्मक ये ये भी होने चाहिए, ठीक है, ये दोनों युग्मक भी होने चाहिए। तो इस आर में भी 50% ये होगा और 50% ये होगा, ठीक है ना, तो 50% आर में ये होगा वाई और ये वाला छोटा वाई भी 50 होगा। इसी तरीके से आर में भी 50 ये होगा, 50 ये होगा, ठीक है, बस ये लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो अब देखो इस प्रकार चार प्रकार के युग्मक हमें मिलते हैं, है ना। चार प्रकार के कैसे मिले, देखो एक आर था, छोटा आर था, एक वाई था, छोटा वाई था, अब इसने पचास परसेंट ये, पचास परसेंट ये, एक बार आई इसको इसके साथ लिखा, फिर इसको इसके साथ लिखा, हो गया। अब एक एक बार इसको इसके साथ लिखा और फिर एक बार इसको इसके साथ लिखा, ठीक है। ये, ये दोनों के साथ होगा, ये भी इन दोनों के साथ होगा, पचास पचास परसेंट। तो ये चार प्रकार के हमारे युग्मक आते हैं। तो प्रत्येक की अपवर्ती देखो पचास पचास हो गई, उसके फिर से पचास पचास हो रहे हैं, तो पच्चीस प्रतिशत या उत्पादी कुल युग्मों के एक चौथाई भाग का साथ होती है। तो जब हम एक पनेट वर्ग के दोनों पार्श्वों पर चार प्रकार के अंड और पराग लिखते हैं तो जो दूसरी जनरेशन है पौधों को जन्म देने वाली युग्मज की संरचना को प्राप्त करना बहुत आसान होता है। तो यहाँ पे जो दूसरी पीढ़ी है इसमें एक दृश्य रूपी अनुपात, ठीक है, फिनोटाइपिक अनुपात क्या होगा, नाइन थ्री थ्री वन होगा। अभी मैं आपको एग्जाम्पल में समझाऊंगी ऊपर, ठीक है। तो एक पनेट वर्ग एक अनुवांशिक क्रॉस में संतति के सभी संभावित जीनोटाइप की संभावना का गणना करने के लिए चित्रात्मक प्रतिनिधित्व है। मैं बार बार एक वर्ड यूज़ कर रही हूँ, पनेट वर्क। पनेट वर्क क्या है, ये आपको दिखाता है कि चित्र के माध्यम से आपको दिखाता है कि जो जीनोटाइप की संभावना है वो कितनी है, ठीक है, उसकी गणना करने में ये मदद करता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इससे समझो, यहाँ पे दो अलग अलग विशेषों की प्रतिक्रियाओं की स्वतंत्र वंशानुगत द्विसंकर क्रॉस यहाँ पे किया हुआ है। पहले ये पैतृक पीढ़ी, ठीक है, पैतृक पीढ़ी में हमने क्या ले लिया, गोल हरा बीज, और यहाँ पे क्या ले लिया, झुर्रीदार पीला बीज, ठीक है। तो निषेचन करने पर हमें ये मिला, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें दूसरी पीढ़ी में जो हमारी एफ टू संतति है इसके अंदर मैं क्या करूँगी, चार ये हमने बनाए थे ना, कौन से चार बनाए थे, देखो यहाँ पे फिर से बना के देख लेते हैं, आर आर वाई वाई, एक बार इसको इसके साथ, एक बार इसको इसके साथ, ये दोनों बन गए, फिर इसको इसके साथ, फिर इसके साथ, ये दोनों बन गए, ठीक है। तो जो ये चार यहाँ लिखे यही चार यहाँ पे लिखे जाएंगे, लिख दिए। अब इनको इसके साथ करो, ठीक है, जो जिसके नीचे है इनको मिलाकर लिखना है आप सबको, मिलाकर लिख लिया हमने, ठीक है। तो यहाँ से देखो आर दोनों आर बड़े हैं तो आर यहाँ पे भी बड़ा होगा, दोनों वाई बड़े हैं, दोनों वाई बड़े हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएंगे, हरे और गोल और हरे हो गए इसमें, ठीक है, सॉरी पीले हो गए, वेल वाई है, ठीक है। यहाँ पे क्या हो गई आपके गोल और पीले हो गई। उसके बाद यहाँ पे देखो आर तो है, गोल हो गए, ठीक है, और यहाँ पे भी क्या है, एक कैपिटल वाई है आपका जो प्रभावशाली है वो लेकर चलते हैं ना, आपने देखा होगा प्रभावी और अप्रभावी लक्षण जो होते हैं तो प्रभावी वाले हमें दिखाई देते हैं, ठीक है, और अब अप्रभावी वाले तब जाते हैं। तो इस तरीके से इस टेबल को जब हम पूरी करते हैं तो जब हम इसमें काउंट करेंगे ना, इसका फिनोटाइपिक रेशियो अगर हम देखेंगे तो जो गोल पीले हैं ना वो कितने हैं, गोल पीले आपको नौ मिलेंगे, ठीक है, गोल हरे आपको कितने मिलेंगे, तीन मिलेंगे, झुर्रीदार पीले आपको कितने मिलेंगे, तीन मिलेंगे, और झुर्रीदार हरा आपको एक मिलेगा। तो फिनोटाइपिक क्या हो गया आपका, नाइन थ्री थ्री वन, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अगर हम एक का देखें ना, झुर्रीदार पीले और झुर्रीदार हरे थ्री इस टू वन है इसका रेशियो, गोल हरे और झुर्रीदार हरे देखो थ्री इस टू वन है इसका, ठीक है। इस तरीके से इसका भी देखो गोल पीले और झुर्रीदार पीले नौ इस टू थ्री कितना है, थ्री इस टू वन ही आ रहा है, तो रेशियो जो है वो तीन इस टू वन ही आ रहा है आपका नियम के हिसाब से, ठीक है। चलिए अब हम चलते हैं हमारे प्रश्न उत्तर पे। तो आज की वर्कशीट में आपको ये तीन प्रश्न दिए गए हैं, तीनों प्रश्न के हल हम कर लेते हैं फटाफट से। देखिए पहला प्रश्न है आपका, देखो फर्स्ट क्वेश्चन है, गोल पीले विषम युग्मजी बीजों को स्वपरागण करने से निम्नलिखित परिणाम प्राप्त हुए। गोल पीले बीज 315 मिले हैं, गोल हरे बीज 108 मिले हैं, झुर्रीदार पीले बीज 101 मिले हैं और झुर्रीदार हरे बीज 32 मिले हैं। तो उपरोक्त परिणाम से आप क्या निष्कर्ष निकालते हैं? तो देखो यहाँ से अगर आप देखोगे तो देखो ये क्या है, सौ है, इसको 300 मान, मोटा मोटा लेकर चल रही हूँ मैं, सिर्फ 300 मान लिया, इसको 100 मान लिया, तो जीरो से जीरो कट के थ्री टू वन का आ रहा है ना अनुपात। इसमें देखो तीस और सौ है ये, ठीक है, तीस और सौ है, तीस का तीन गुना क्या होता है, नब्बे होता है, ठीक है, दो दो ज़्यादा लगा लो, बल्कि सौ के पास ही होगा ना ये भी, ठीक है, तो थ्री इज टू वन है इसका भी, है ना। अगर आप इनको ध्यान से देखो, इनका जो अनुपात है वो वही बन रहा है। तो क्या परिणाम है, जो क्या निष्कर्ष निकाल सकते हो आप, तो लिखोगे प्रत्येक गुण का अनुपात बीज आकार और बीज रंग दोनों के लिए क्या है, लगभग थ्री इज टू वन था। तो जो पहली पीढ़ी है इसके पौधों में संकरण कराने पर उसमें चार प्रकार के बीज बनते हैं, हरे व झुर्रीदार, हरे व गोल, गोल व पीले तथा पीले व झुर्री, ठीक है। तो इस ये निष्कर्ष प्राप्त होता है, हुआ है कि आनुवांशिक लक्षण स्वतंत्र होते हैं, क्योंकि पीला रंग सदा गोल बीजों के साथ ही नहीं बल्कि झुर्रीदार बीजों के साथ भी आता है, ये हमें इससे पता लगा है। तो अथवा हरे रंग का सदा झुर्रीदार के साथ ही नहीं बल्कि गोल बीजों के साथ भी, ये शायद दो बार लिख दे एक मिनट, हाँ नहीं ठीक है, यहाँ पे पीले रंग था, यहाँ पे हरा रंग है, ठीक है, इसका उल्टा लिखा है। तो इन आंकड़ों में मेंडल ने वंशागति की तीसरी सिद्धांत को विकसित किया है, स्वतंत्र वर्गीकरण का सिद्धांत। तो ये हमारा निष्कर्ष निकला है, ठीक है। ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर वन। थोड़ा सा बड़ा था लेकिन इसको ध्यान से समझने की जरूरत है। क्या निकाला है कि जो अनुपात है वो थ्री इज टू वन ही था, और इससे ये हमें पता लगा है कि जो ज़रूरी नहीं है हमेशा जिस पेयर में हम उसको ले रहे हैं उसी पेयर में वो आए, उसी जोड़े में आए, अलग अलग दोनों जोड़ों से वो अपनी अलग अलग जो लक्षण है वो ले सकता है, ठीक है ना। तो इससे जो तीसरा जो नियम था, सिद्धांत था, स्वतंत्र वर्गीकरण का सिद्धांत, वो इसके निष्कर्ष में हमने पाया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर दो पे। दूसरा प्रश्न क्या है, स्वतंत्र वर्गीकरण का नियम क्या है बताओ। तो देखो इस नियम के अनुसार जो प्रत्येक विशेषक है लक्षण की प्रतिकृतियां एक दूसरे से स्वतंत्र रूप से एक द्विसंकरण क्रॉस में युग्मक निर्माण के दौरान वंशानुगत होते हैं, अर्थात स्वतंत्र रूप से स्थानांतरित होते हैं। जैसे अभी हमने किया था स्वतंत्र रूप में अलग अलग, ऐसा नहीं है कि हरे के साथ हमेशा गोल ही आएगा, हरे के साथ झुर्रीदार भी हो सकता है, गोल के साथ पीला भी हो सकता है, ठीक है ना। तो वो अपने अलग अलग स्थानांतरित होते हैं, जो उनके वंशानुगत हैं युग्म निर्माण के दौरान द्विसंकरण क्रॉस में अपनी अलग की खुद की इंडिविजुअल टाइप से वो इंडिपेंडेंट होते हैं, निर्भर नहीं होते, ठीक है ना। तो यही स्वतंत्र वर्गीकरण का नियम कहता है। क्लियर? सो ये हो गया आपका प्रश्न नंबर दो। आगे बढ़ते हैं लास्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर तीन आपका क्या है, एक संकर एवं द्विसंकर क्रॉस एक दूसरे से किस प्रकार भिन्न है, उदाहरण सहित दिखाइए। एक संकरण क्या, एक संकर संकरण क्या है, ठीक है, क्रॉस लिख लो बेशक, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ।
क्या लिखोगे? एक संकर क्रॉस में क्या होगा? वो क्रॉस जिसमें एक लक्षण की वंशागति का अध्ययन किया जाता है, उसे क्या बोलते हैं? एक संकर क्रॉस। जैसे कि लंबा और छोटा पौधा हमने ले लिया, एक ही लक्षण है यहाँ पे, लंबा और छोटा, ठीक है ना? द्विसंकर में क्या होगा? क्रॉस जिसमें दो लक्षणों की वंशागति का, दो लक्षण साथ में चल रहे हैं, बीज का रंग, बीज का आकार, ठीक है ना? तो यहाँ पे मान लो बीज का हरा और गोल, आकार की बात भी हो रही है और हरे की भी बात हो रही है, तो दो लक्षण यहाँ पे चल रही है, ठीक है? तो ये क्या हो जाता है आपका एक संकर क्रॉस, और जिसमें दो लक्षण लेकर चल रहे हैं वो द्विसंकर क्रॉस हो जाएगा, ठीक है? ये हो गया आपका प्रश्न नंबर तीन। तो ये तीन प्रश्न आज आपकी वर्कशीट में दिए गए थे। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गए हैं। कोई भी डाउट है किसी भी क्वेश्चन में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं, और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.